हलो फ्रेंड्स वेलकम टू डिजिटा लर्निंग बंस अगें मैं हूं अर्विन चौदरी और आप देख रहे हैं जावा सीरीज और आज हम देखेंगे कि जो हमारा एडवांस डेटा टाई या रेफरेंस टाइप होता है उसमें नेरविंग कैसे होती है या नेरविंग या specialization कैसे होता तो अल्रेड़ेडि हम प्रिवेस लेक्ट्र में वाइंडिंग देख चुके हैं या generalization हम देख चुके हैं जहां पर हमने क्या किया है तो वहां पर क्या वहता हमारा जो सब क्लास का अब्जेक्ट था उसने सूपर क्लास का अब्जेक्ट में वैल्य पास के अब यहां पर हम क्या करेंगे सूपर क्लास का अब्जेक्ट create करेंगे और उसको सब क्लास के object में पास करेंगे तो इसके लिए हम एक नया प्रोजेक्ट लेते हैं और यहां पर इस प्रोजेक्ट का हम नाम रखते हैं नेरोविंग एन एडवांस डेटा टाइप देन इसके अंदर हम क्लास क्रियेट करेंगे इसके अंदर हम एक नई क्लास क्रियेट करेंगे वन देन इस वन क्लास के अंदर हम एक मैथड लेंगे शोवन शोवन देन इसमें हम प्रेट करवाएंगे शिस्टम शिस्टम.out.println सूपर क्लास मेथड सूपर क्लास मेथड देन हम क्या करेंगे एक दूसरी क्लास टू नाम की क्लास क्रियेट करेंगे और इसको एक्टेंड करेंगे किससे वन क्लास से सह लॉ踏 छोग तैज के अंदर हम सेम हम यहां पर एक अमैंथड लेंगे फतनी शोडू और इसके अंदर हम लेंगे सब क्लास अब्जे leads तैन क्या करेंगे हम यहां पर बाहर आएंगे दैन एक नई क्लास क्रिए टरेंगे demo और इस demo class के अंदर हम क्या करेंगे main method create करेंगे aesthetic void main string argument then यहाँ पर क्या करेंगे हमें यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे t equals to 2 then यहाँ पर हम 2 new 1 यहाँ पर हमने क्या किया one class का object पास किया one class का object create किया और इसे two class में type casting करके पास कर दिया miss one class का object करके two class में पास कर दिया then हम क्या करेंगे t.show one करेंगे अब हम इस program को run करके देखते तो यह आप देख सकते हैं हमारा call नहीं हो पारा then again अगर हम two class sorry हम यहाँ पर show two को call करके देखते हैं then आप देखें class casting exception तो अब इसका solution क्या है means यहाँ पर हम जो हमारी narrowing वो नहीं कर पा रहे तो इस condition में हम क्या करते हैं यहाँ पर हम यहाँ पर सबसे पहले क्या करते हैं यहाँ पर टाइप कास्टिंग करेंगे वन new two means हमने क्या किया यहाँ पर winding की means हमने child class का object create क्रेट किया और उसे पास किया parents class में then यहाँ पर हम क्या करेंगे two t equals to इसको ओको पास करेंगे two के अंदर then क्या करेंगे t.show1 means हमारी show1 call हो पा रही है check करते okay यहाँ call हो चुकिए then हम क्या करते हैं यहाँ पर two class को भी show2 को भी call करते same object के थूँ अगेन हम run करते हैं यह आप देख सकते हैं हमारी super class and sub class दोनों को हम call कर पाने हैं अब अगर आप देखेंगे program के थूँ suppose यहाँ पर हम यहाँ पर हम okay थूँ अगर call करते हैं sorry यहाँ पर हम okay थूँ अगर show1 को call करते हैं तो हो पा रहा है देन अगर हम two को call कर रहे हैं तो नहीं कर पा रहा है means अगर हम winding यूज करते हैं तो हम 50% चीज़े यूज कर पाएंगे means 50% चीज़े means हम super class की methods कोई call कर पाएंगे बट अगर हम यहाँ पर narrowing करते हैं तो यहाँ पर हम क्या करते हैं 100% चीज़े means super class method और sub class method दोनों को call कर सकते हैं तो यह था narrowing in advance और reference data type तो आज के लिए इतना ही thank you for watching this video